हलो एवरिबडी इस दिग्रास सिंग राशपूद वेलकम टू मैगनेट ब्रेंज इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हमारी कहानी को आगे बढ़ाएंगे हम देख रहे थे कि मेजर लैंड फॉर्म्स कैसे बनते हैं तो मेजर लैंड फॉर्म्स कैसे ब जैसे रिवर था वैसे ही सी वेवस भी हैं सी वेवस से भी क्या होता है सी वेवस से भी तरह तरह के अलग अलग लैंड फॉर्म्स बनते हैं अब सवाल यही आता कि सी वेवस कैसे लैंड फॉर्म्स बनाती है तो देखो सी वेवस से सी केवस बनती है राइमिंग हों गई सी equal to sea caves तो sea waves जो समुद्र में लहरे चलती है वो क्या बनाती है? समुद्र के अंदर गुफाएं बनाती है अब यहाँ पर शेर नहीं रहता है तो समुद्र की गुफाएं कैसे बनती है? सी केसे बनती है? यह हम आपको बताएंगे इस वीडियो में ठीक है? सी के बाद में अगर हम देखें तो sea arch बनते हैं देखो यह कितना सुंदर दिख रहा है मतलब ऐसा sea arch बनते हैं समुद्र में अब यह sea arch कैसे बनते हैं? यह भी हम आपको बताएंगे फिर और क्या क्या बनता है? stags बनते हैं इस तरह से यह जो stags हैं यह भी बनते हैं समुद्र में किसके कारण? sea waves के कारण यह हम बताएंगे आपको कैसे बनते हैं फिर beach कैसे बनता है और sea cliff क्या होता है कैसे बनता है तो यह सारी चीज़ें अब देखो कितने landforms हैं 1, 2, 3, 4 और 5 तो 5 landforms जो हैं वो sea waves के कारण बनते हैं अब यह sea waves ऐसा क्या कर देती है कि 5 तरह के लग-लग landforms बन जाते हैं इसी चीज़ को हम इस वीडियो में discuss करने वाले हैं तो आगे बढ़ते हैं देखो क्या होता है coastal landforms such as sea curves नहीं है यह ठीक है sea caves है तो coastal landforms such as sea caves sea caves, arches, stacks, sea cliffs and beaches are formed due to the action of sea waves sea waves क्या action करती है कैसे वही सवाल है आपके मन में वो बताते हैं तो sea waves strike at the rocks अब यह important चीज़ है क्या होता है यह जैसे यह GIF देखना है आपको इससे सीखना है सारी चीज़ है कि sea waves है यह sea waves क्या करती है sea waves rock के उपर strike करती है देखो तो अभी अभी यहाँ पर आएगी यह sea waves से यह strike कर रही है क्रैक्स डवलप करी क्रैक्स डवलप करने के बाद में जो आपने देखा था एक black portion बना था किस तरह से क्रैक्स डवलप करने के बाद में जैसे यह खाली एरिया जो है ना तो पहले यहाँ पर क्या था पहले पूरा एक तरह से अगर दिखा जाए तो जैसे यह पार्ट था यहाँ पर sea waves टक्राती रहती थी इस तरह से तो पहले plane था लेकिन जब टक्रा रही है continuously तो क्रैक्स डवलप होगी और वह क्रैक्स क्या होते जाएगी धिरे धिरे wide होते जाएगी तो इस तरह से sea caves बनती है ठीक है देखो अब इसमें वापस से तो क्या होता है कि यह sea caves develop होती है अभी cracks develop होगी initially और cracks किसमें convert हो जाएगी एक बड़े से cavity में develop हो जाएगी ठीक है यह देखना black color का जो आएगा उससे रोक नहीं सकते हम तो यह cracks और यह cavity यह sea caves sea caves के बाद में क्या होता है जैसे जैसे जो cracks develop होती है तो यह cracks develop होने का बाद में sea caves बनती है और यह sea caves क्या करती है as the cavity of cave become bigger over the period of time only the roof of cave remains resulting in the formation of sea arches अब देखो यह important चीज़ है कि जैसे जैसे क्या होता है कि यह cavity जो बनी थी जो cave बनी थी cave में continuously waves तो टकराती रहेगी पहले क्या था पहले सामने टकराई थी surface पे अब cave बन गई तो cave पे टकराती जारी waves तो अब जितनी ज़्यादा waves टकराएंगी तो वह उतना बड़ा cave बनाते जाएंगी और धीरे-धीरे क्या होगा एक दिन ऐसा आएगा यह crack develop होते होते पूरी cave हट जाएगी और आरपार दिखने लगेगा आपको अब जब यह आरपार दिखता इधर से उदर तो इस structure को क्या कहा जाता है इस structure को arch कहा जाता है imagine कीजिए देखो कि पहले यहाँ पर क्या था कुछ भी नहीं था पूरा इस तरह से plane एक area था लेकिन जब sea waves टकराएगी तो पहले cave create करेगी और धीरे-धीरे इस पार से उस पार है over the period of time यह cracks, cracks से cave, cave से arch यह sea arch जवलप हो गया अब देखो का है तो यह हमने sea arches पढ़ लिया only the roof of cave remains roof ही बचती है न सिर्फ sea arch में क्या होता है यह उपर उपर roof बचती है बाकि यहाँ पर दो पिलर है इस तरह से तो यह sea arch बनता है फिर क्या होता है further erosion breaks the roof only wall are left is equal to stacks ठीक है मैं बाहर चले जाता हूँ और आपको यह दिखा देता हूँ, stacks तो अब यह यहाँ पे क्या होता है कि जैसे-जैसे sea caves develop होती, sea caves को और hit करते जाती है तो sea caves के बाद में sea arches सिर्फ roof बचती है, roof बचती इस तरह से तो sea arches, फिर एक समय पर क्या होगा कि यह जो crack develop हुई cave बनी, cave बनने का जो arches बने, सब गिर जाएगा और यह उपर की roof भी गिर जाएगी तो एक pillar बचेगा बस यह pillar क्या कहलाएगा, stack कहलाएगा तो अब हमारे जो next structure होता है next structure होता है क्या stack का, जैसे यह यहाँ पर देखो अब मैं आपको एक कहान ही सुनाता हूँ यह दोनों दोस्त थे, यह यहाँ पर खड़े थे लाखों साल से खड़े थे, तो अब क्या होता है पहले पूरी जमीन थी इस तरह से पूरा pack था यह मान लो और sea waves टकराएंगी टकराएंगी तो यह sea waves, sea caves से क्या बन जाएगा sea arch बन जाएगा फिर जो ऊपर की यह roof थी एक दिन क्या होना है, एक दिन यह roof भी गिर जाना इस तरह से अब जब roof गिर जाएगी तो क्या बचेगा सिर्फो सिर्फ stacks बचेंगे तो ऐसे क्या होता है? अलग-अलग land form बनते हैं किस की मदद से? अलग-अलग land form बनते हैं sea waves की मदद से या फिर sea waves के कारण यह हो गया, अब और भी अलग-अलग चीज़े बनती है देखो, और क्या बनता है तो यहां तक हमने क्या-क्या देख लिया? यहां तक हमने sea caves, sea arches और stacks, इतनी चीज़ें देखी अभी, अब हम देखते हैं क्या और क्या बनता है, तो the steepy rocky coast almost vertically above sea water is known as sea cliff, देखो यहां पर क्या होता है, तो यही जो structure होता है, arch बनता है, गिर जाता है, stacks बचेंगे, यहां पर यहां पर यह गिर जाएगा, stacks बचेंगे, औ यहां पर आसर रहता है कि यह समुद्र है, ठीक, और यह समुद्र के उपर सीधी एक चटान है, और जो आपको एक cliff दे देती है, यहां पर लोग खड़े हो जाते हैं, और यहां पर खड़ो के फिर क्या करते हैं, फोटो खिचवाते हैं, तो वो sea cliff होती है, ठीक है, यह देख रहे हैं आप, कि यहां पर यह जो pillars देख रहे हैं, कभी किसी समय में सी आर्च भी बनाते होंगे, फिर stacks भी बनाते होंगे, किसी समय में, लेकिन धीरे-धीरे सब वो डिसिंटिग्रेट हो गए, और जो main part था, वो sea cliff के form में बचा रह गया, तो यहां पर यह sea cliff बनती ह यह sea cliff हो गया, ठीक तो चार landforms देख लिए हमने और पांचवा landform जो बनाती है, वो बनाती है, beach, अब beach को पढ़ते हैं, beach कैसे बनता है, देखो, तो यह हो गया, यह क्या था हमारा, यहां पर sea cliff का हमने example देखा, कि sea cliff बनता है, अब देखते हैं, the sea waves deposit sediments along the shores due to this beaches are formed, क्या हो होता है, कि जो sea waves बह रही है, वो sea waves जैसे जैसे बहते हाती है, तो sea waves अपने साहते हैं, अब क्या होता है, यह जो टूट रहा है, पूरा stack टूट रहा है, CRS टूट रहा है, C में गिरेगा यह तो, इनके sediments बन जाते हैं, चोटे-चोटे particles में तूट जाते हैं, अब ऐसा तो हर घंटे, हर हफते, हर दिन क्या होते रहते हैं, कुछ particles waves के साथ में आते हैं, और बीच पर ही रह जाते हैं, wind उनको और आगे धका देती है, तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से, वो sediments deposit होने लगते हैं, coastal area पे, जैसे आप अगर जाते हैं, यह बीच पे देगों यह waves आ होती है, क्योंकि वो पानी के बीच में टकराते हैं, बहुत बारिक और बहुत छोटी हो जाती है, जो beaches बनाने में बहुत important role play करती है, तो इस तरह से beach बनता है, ठीक है, तो हमने major landforms अगर देखा जाए कि कौन कौन से बनते हैं, sea waves से, तो सारे landforms को discuss कर लिया, sea waves कैसे बनत हैं, sea arches कैसे बनते हैं, और sea cliff कैसे बनती है, तो these are some of the major landforms which are being created by sea waves, ठीक है, अब देखो, landforms में हमने देखा river बनाती है, sea waves बनाती है, अब next video में हम देखेंगे कि landforms glaciers भी बनाते हैं, ice भी landform बनाता है, अब आप यही सोचर होंगे, ice कैसे landform बना सकता है, बरफ तो हमा हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much